डियर स्टूडेंट्स, आज के हम इस वीडियो में आपको कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, तो आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिए। और एक एग्जाम से लेकर के न्यू अपडेट, ठीक है, टेंथ और ट्वेल्थ का जो एग्जाम है उसको लेकर के एक नया अपडेट जो है से आप इस वीडियो के माध्यम से पाएंगे, इसलिए इस वीडियो को आप अंत तक देखते रहिए, ठीक है। तो आपको अच्छी तरह से मालूम होगा ये बात कि कल जो था से एक वीसी था। वीसी का मतलब होता है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, ठीक है, वीडियो कॉन्फ्रेंस। तो वीडियो कॉन्फ्रेंस जो कल वीसी जो हुआ था वो सीबीएसई बोर्ड ने करवाया था कि एग्जाम को लेकर के, ठीक है, जिसमें बहुत सारे राज्य के मुख्यमंत्री और शिक्षा मंत्री और राती, क्या उसको कहते हैं, डिफेंस मिनिस्टर जो बोलता है, ठीक है, रक्षा मंत्री, बहुत सारे राज्यों के जो थे से मुख्यमंत्री उस मीटिंग में बैठे हुए थे, ठीक है। तो बातें क्या क्या हुई, क्या क्या बातें नहीं हुई, टोटल हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बता रहे हैं, जिसमें इस उस वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में बहुत सारे राज्य के जो सीएम है ये बात बोले कि एग्जाम अगर लिया जाए तो सोशल सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करवाते हुए एग्जाम लिया जाए। बहुत सारे राज्यों के ये बात कहना था कि अगर एग्जाम होती है तो क्वेश्चन की क्वांटिटी को सब्जेक्ट में कुछ बदलाव करके एग्जाम लिया जाए। कुछ लोगों का ये कहना था, कुछ उसमें थे ये थे कि आ, समय सीमा को कम कर दिया जाए। जैसे समय सीमा मान लीजिए कि पाँच दिन में पाँच सब्जेक्ट का एग्जाम लेने में एक महीना लग सकता था, ठीक है, लेकिन कुछ राज्यों का ये कहना कि समय सीमा को कम कर दिया जाए, ठीक है। कुछ लोगों का, कुछ राज्यों के मुख्यमंत्री का ये कहना है कि एग्जाम अगर ली जाती है तो अभी जो होता है से संक्रमण होने का मतलब खतरा ज़्यादा है, इसीलिए एग्जाम को अभी स्थगित किया जाए, ठीक है। अच्छा, जहाँ तक अब हमारे झारखंड सरकार की बात है, हेमंत सोरेन की बात है, तो उन्होंने एक सभी राज्यवासियों से एक ट्वीट के माध्यम से अपना एक सुविधा, ट्विटर के माध्यम से एक सुझाव मांगा था, ठीक है, जिसमें बहुत सारे ट्विटर के माध्यम से अभी जो है उनको ये सुझाव दिया गया कि अभी वर्तमान स्थिति को देखते हुए परीक्षा लेने की संभावना, परीक्षा लेने का एक जो समय होता है, ठीक है, परीक्षा लेने की स्थिति जो होती है अभी नहीं है, ठीक है। इसीलिए हेमंत सोरेन का कहना है, मतलब मुख्यमंत्री का कहना है कि अभी हमारे राज्य में जो है परीक्षा लेने की सही समय नहीं है, ठीक है, ये हमारे सीएम का कहना है, ठीक, क्योंकि उनका ये भी कहना है कि हमारे राज्य में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कि संक्रमित हुए हैं, जो कि अभी अंडर ट्रीटमेंट है, मतलब स्वास्थ्य लाभ कर रहे हैं, ठीक है। अगर वे व्यक्ति, बात भी सही है कि अगर वो व्यक्ति अंडर ट्रीटमेंट में, कोई बच्चा अंडर ट्रीटमेंट में है तो अगर एग्जाम का डेट आता है तो एग्जाम देने जाएगा, ठीक है, और वहाँ भी बहुत सारे लोगों को संक्रमित करेगा। तो बहुत सारे बच्चे अभी अंडर ट्रीटमेंट में हैं जो कि एग्जाम अगर देने जाते हैं तो वहाँ पर बहुत सारे बच्चों को क्या करते हैं, वो संक्रमित करेंगे, ठीक है। इसलिए जब तक ये मामला घटता नहीं है, कोविड नाइन्टीन का मामला जब तक नहीं घटता है, राज्य में जो होगा से किसी प्रकार का कोई भी एग्जाम से लेकर के कोई आपको डेट नहीं दिया जाएगा, ठीक है। अच्छा, बात ये बोला कि अभी मतलब सही समय नहीं है, इसका मतलब ये है कि एग्जाम होगा, ठीक है, एग्जाम हर हाल में होगा, अब ये भी नहीं बोला गया कि टेंथ वालों का होगा कि नहीं होगा, ट्वेल्थ वालों का होगा कि नहीं होगा, ये भी बात नहीं बोला गया है, ठीक है। सिर्फ ये बातें हुई कि अभी सही समय नहीं है, ठीक है। लेकिन अभी मान लीजिए कि बहुत सारे ट्विटर के माध्यम से आप भी ट्वीट कर सकते हैं, आप भी अगर चलाते हैं तो कर सकते होंगे कि ठीक है, चाहे एग्जाम जब भी लिया जाए एक डेट दे दिया जाए कि इतना तारीख को, चूंकि अभी तो ये सीबीएसई बोर्ड की बैठक हुई है, अभी राज्य में बैठक होना एक जून को बाकी है, तो उसके माध्यम से आप भी अगर स्टूडेंट हैं तो ये ट्वीट कर सकते हैं, ठीक है, मुख्यमंत्री के पास कि ठीक है एग्जाम कभी भी लिया जाए, लेकिन एक जो है से क्या एक डेट फिक्स कर दिया जाए, या एक जुलाई में या अगस्त में, इस प्रकार से अगर, अगर दे दिया जाता तो आप उस, उसके माध्यम से ढंग से पढ़ पाएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो के माध्यम से सिर्फ आपको इस बात का पता चला कि क्या चीज़ अभी हुआ, क्या चीज़ नहीं हुआ। अच्छा, ये जो अभी मैं बोला कि ये जो बैठक हुई थी, ठीक है, ये किस किसने करवाया था, सीबीएसई बोर्ड ने करवाया था। तो सीबीएसई बोर्ड से, सीबीएसई बोर्ड ने है सभी राज्यों से कहा क्या है, एक लिखित वे में मांगा है कि क्या किया जाए और क्या नहीं किया जाए, ठीक है, अभी बाकी है। तो अच्छा, जैसे जैसे सीबीएसई बोर्ड करेगा वैसे वैसे हर राज्य करेगा, हर राज्य की परीक्षाएं जो होगी उसी एकदम इन the same manner, मतलब उसी तरीके से होगा। इसीलिए आप लोग क्या करें से अगर ट्वीट करते होंगे, ट्विटर चलाते होंगे तो आप ट्वीट कर सकते हैं कि एक डेट दिया जाए ताकि आप लोग अच्छी तरह से पढ़ाई कर सकें, ठीक है। अच्छा, बात तो अभी आपको समझ में आया होगा कि एग्जाम तो हर हाल में होगा, इसीलिए आप थोड़ा-थोड़ा कर करके पढ़ते रहिए, ताकि एक बैग अगर मान लीजिए कि अगर मान लीजिए अभी आप चुपचाप हैं, कुछ भी नहीं पढ़ रहे हैं, एक बैग एग्जाम आता है तो Exam आएगा, पता चल जाएगा, तो प-, दस दिन का समय दिया जाएगा। अच्छा, ये भी बात अभी हम, हम आपको बताएं कि समय सीमा भी कम किया जाएगा। हो सकता है कि एग्जाम अगर क-, ले तो समय सीमा कम हो, तो आप उतना में क्या पढ़ लीजिएगा। इसीलिए पढ़ाई को आप जारी रखिए, दो ही घंटा, ठीक है, लेकिन रेगुलर आप पढ़ते रहिए। आप अगर मान लीजिए कि आपके पास सही अगर पढ़ने का अति नहीं है तो आप सेट जो आया है उसको आप बनाते रहिए, एक बार उसको जो नहीं बनता है उसके माध्यम से आप क्या करिए, एक बार अपना कॉपी में देखिए। एग्जाम तो होगा ही होगा, आप पढ़ाई करते रहिए। मिलते हैं फिर एक अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।